नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Monu Kamboj सिरसा हरियाणा से आज फिर से आप लोगों के लिए नई जानकारी लेके आया हूँ। उम्मीद करता हूँ कि जैसे आप लोग पुरानी वीडियोस को पसंद करते हैं, ये वीडियो भी आप लोगों को पसंद आएगी। आज हमारे पास एक तैंतालीस इंचेस का फोर के टीवी रिपेयर होने के लिए आया है। उसमें सॉफ्टवेयर से रिलेटेड एक प्रॉब्लम है और किस तरीके से हमने उसको सोलो आउट किया है, सारी डिटेल आप लोगों को वीडियो में मिलेगी। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आप लोगों को भी पता चल सके कि किस तरीके से अगर आपके पास इस तरीके का प्रॉब्लम आता है तो आप किस तरीके से इसको सोल्व आउट कर सकते हैं। सारी डिटेल जानने के लिए चलते हैं वीडियो पे।
दोस्तों आज हमारे पास सेट आया है जिसमें यहाँ पे लोगो देख सकते हैं, एम ई प्लस का ये सेट है। लोगो इसमें एम ई प्लस है और ये लोगो पे स्टेबल है, लोगो पे हैंग है। ये सेट तैंतालीस इंचेस का सेट है, फोर के ये सेट है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो एम ई का लोगो है, एम ई प्लस का लोगो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। और इसके बाद ये स्मार्ट पे आता है। स्मार्ट के आगे इसमें कुछ भी नहीं है। मैंने सेट को ओपन किया हुआ है और सेट को उल्टा रखा हुआ है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, ये स्मार्ट पे यहीं पे ही अटका हुआ है, इसके आगे ये नहीं जाता है। तो देखते हैं इसके अंदर कौन सा बोर्ड है, किस तरीके से इसको रिपेयर करना है, किस तरीके से इसको हम रिकवर करेंगे या सॉफ्टवेयर करेंगे। तो यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले हम इसमें बोर्ड कौन सा है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका board number T P dot S K सात सौ आठ D dot P B eight zero one ये बोर्ड नंबर है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये फोर के का इसके अंदर पैनल लगा हुआ है, बी ओ ई का पैनल है, ये फोर के पैनल है। यहाँ पे पेयर पे आप पी एफ देख सकते हैं, आठ पेयर है इसके अंदर। तो ये बोर्ड है। इसका सॉफ्टवेयर मैंने कई जगहों पे ट्राई किया तो इसका सॉफ्टवेयर मुझे नहीं मिला है, क्योंकि इस तरीके के बोर्डों का सॉफ्टवेयर बहुत कम आपको मिलेगा। ये वन जी बी का बोर्ड है, यहाँ टू जी बी का भी बोर्ड इसमें आता है, टू जी बी रैम का भी बोर्ड इसमें के अंदर आता है। तो इसको हम हमारे GKC terminal से Recovery Mode में लेके जाएंगे, reset करेंगे इसको, Hard Reset. किस तरीके से इस बोर्ड को हम GKC terminal से Hard Reset करेंगे वो मैं आप लोगों को यहाँ पे आज बताऊंगा। अभी बोर्ड में जो प्रॉब्लम है मैंने आप लोगों को दिखाई है। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, हमारा जो ब्लूटूथ डिवाइस है, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारा ब्लूटूथ डिवाइस है एच सी जीरो फाइव और इसके कनेक्शन जो है वो मैंने यहाँ पे जोड़े हैं। ये मैंने कीबोर्ड लगाया है इसके साथ में, यहाँ मैं इसको निकाल देता हूँ।
इसके नीचे are x, T x और ग्राउंड का कनेक्शन है, जो यहाँ पे दोस्तों हमने are x T x के कनेक्शन यहाँ पे लगाए हैं। मैं दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे are x, T x, ground, ये तीनों कनेक्शन हमने यहाँ लिए हैं। इसमें लिखा भी हुआ है, आप इसको पलट के देख सकते हैं। और दूसरा हमने हमारा जो पावर अडॉप्टर है, जो हमारा मोबाइल चार्जर है, उससे हम इसको सप्लाई देंगे। ये एक कनेक्टर है मेरे पास सप्लाई देने के लिए। इसको इसको हमें पाँच वोल्ट की सप्लाई दे देनी है। और ये कीबोर्ड मैंने इसका सिंपल जो की है वो लगाया हुआ है। और यहाँ पे ये कीबोर्ड की हेल्प से मैं इसको रिकवर करूँगा, क्योंकि इसका जो रिमोट है मेरे पास अभी नहीं है, कस्टमर से मुझे रिमोट नहीं मिला है। तो इससे भी हम जब रिकवरी में जाते हैं तो इससे मैंने पहले भी बताया, इससे हम लेफ़्ट राइट और इंटर बटन प्रेस करके हम रिकवरी जो कमांड है वो दे सकते हैं। तो ये मैंने कीबोर्ड यहाँ पे यूज करूँगा। और ये कनेक्शन मैंने आपको बता दिया, are x, T x और ग्राउंड। यहाँ पे are x को टी एक्स पे, टी एक्स को are x पे और ग्राउंड दिया है। ये पाँच वोल्ट और ग्राउंड की सप्लाई इसको देनी है। और बोर्ड आप देख सकते हैं एस के सात सौ आठ D P B eight zero one ये बोर्ड है। तो सबसे पहले मैं मोबाइल में अपनी एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ और सबसे इसको सप्लाई देंगे सबसे पहले, उसके बाद हम एप्लीकेशन को ऑन करेंगे। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं मैंने अपना जो H C zero five Bluetooth module है इसको पाँच वोल्ट और ग्राउंड दिया है, सप्लाई दे दी है। यहाँ पे यू एस बी में मैंने अपना जो कीबोर्ड है वो लगा लिया है। और अब हम अपना फ़ोन पे Gkc terminal जो है मोबाइल टर्मिनल उसको ऑन करते हैं और देखते हैं कि हमारा जो बोर्ड है वो रिकवरी में जाता है या नहीं, किस तरीके से हम कौन सी कमांड इसके लिए यूज करेंगे। सारी डिटेल आप लोगों को वीडियो में मिलेगी। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। साथ में अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि हम और अच्छी अच्छी जानकारियाँ आप सभी लोगों के साथ साझा करते रहें। दोस्तों यहाँ पे हमने अपना मोबाइल लिया है, एंड्रॉयड मोबाइल, और यहाँ पे Gkc terminal है, इसको ऑन करेंगे। यहाँ पे Gkc terminal जो है वो ऑन हुआ है, मोबाइल एप्लीकेशन हमारा। यहाँ पे ब्लूटूथ कम्युनिकेशन को ओके किया है। यहाँ पे एल ई डी के नाम से हमारा ब्लूटूथ जो है वो ऑन हुआ है। यहाँ पे अपना प्रोसेसर के अनुसार हम यहाँ पे एमलॉजिक को सिलेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पे जैसे ही मैंने एमलॉजिक को सिलेक्ट किया तो ये यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके का इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिलेगा। यहाँ पे ब्लूटूथ का यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर मार्क है ये वाला, तो हम यहाँ पे ब्लूटूथ कनेक्ट का ऑप्शन यहाँ पे दबाएंगे तो कनेक्टेड यहाँ पे लिखा हुआ आया है। तो अब हम बोर्ड को पावर देंगे दोस्तों।
यहाँ पे जैसे ही मैंने पावर दी है तो यहाँ पे बोर्ड का हमारे का सीरियल प्रिंट ऑन हुआ है और बोर्ड भी हमारा ऑन हो चुका है। तो ये सीरियल प्रिंट यहाँ पे आ चुका है। जैसे जैसे हमारा बोर्ड ऑन हो रहा है उसी तरीके से यहाँ पे सीरियल प्रिंट जो है वो ऑन हो चुका है और स्मार्ट पे यहाँ पे देख सकते हैं। तो अब सीरियल प्रिंट आने के बाद हमें कंफर्म हो जाता है कि हमारा जो कनेक्शन है हमारे डिवाइस के बिल्कुल ओके हैं। तो यहाँ पे हमको अब क्या करना है, सेट को फिर से ऑफ कर देना है। ऑफ करके यहाँ पे हमको कंसोल की की है वो दबा देनी है, जैसे कंसोल वन। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंसोल वन दबाने के बाद हमको सेट को पावर देना है दोबारा से। यहाँ पे मैंने सेट को पावर दे दी है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, पावर देने के बाद हमारा जो सेट है वो कंसोल में चला गया है। इस तरीके का यहाँ पे देख सकते हैं टी एल वन एक्स तीस ए फोर इस तरीके का जो मार्किंग है वो आया है। और यहाँ पे लास्ट में आप देख सकते हैं हैशटैग लिखा हुआ है। तो हमारा बोर्ड अभी कंसोल में चला गया है और हमारा जो सेट है वो यहाँ पे लोगो पे स्टक हो जाएगा, क्योंकि इसके जो पहले जब ऑन करते थे तो एम ई प्लस के बाद स्मार्ट पे आ जाता था। तो लेकिन अभी यहाँ पे जैसे ही हमारा बोर्ड कंसोल में गया है तो हमारा बोर्ड यहाँ पे एम ई प्लस पे रुक जाएगा, जैसे जो भी लोगो आपके टीवी में रहेगा। तो अब हमको क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले हम रिकवरी की कमांड देंगे, रिकवरी वन। यहाँ पे देखिए एरर इसने दिखाया है कि ये जो रिकवरी वन का कमांड है वो इस पर काम नहीं कर रहा है, आप देख सकते हैं। अभी हम दूसरा रिकवरी टू यहाँ पे ट्राई करेंगे, रिकवरी टू। जैसे ही दोस्तों मैंने रिकवरी टू कमांड यहाँ पे किया तो हमारा जो लोगो है एक बार जाके फिर से ऑन हुआ है हमारा सेट। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं सीरियल प्रिंट चल रहा है। तो अभी हमारी जो कमांड है वो सक्सेसफुल यहाँ पे ले चुका है ये हमारा बोर्ड। और यहाँ पे देखिएगा जैसे ही ये लोगो हटेगा तो हमारा, देखिए दोस्तों हमारा जो सेट है वो Recovery Mode में चला गया है। और ये रिकवरी टू की कमांड जो थी वो यहाँ पे काम की है। Recovery one two three four इस तरीके से चार कमांड है, आप इनको यूज कर सकते हैं। अभी हमारा टू पे गया है। तो अब हमको क्या करना है, यहाँ पे हमारा कीबोर्ड जो है वो काम करेगा। यहाँ पे कीबोर्ड मैंने रखा हुआ है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। इस तरीके से मैंने रखना है। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ये नीचे ऊपर लेफ्ट राइट के लिए, तो हमको यहाँ पे वाइप चाचे पार्टीशन पे हमको एंटर करना है। यहाँ पे यस नो का पूछेगा तो हमको यस पे ओके करना है। तो यहाँ पे डाटा जो है इरेज हुआ है। उसके बाद फिर से हमको वाइप डाटा factory reset पे जाना है, यहाँ पे एंटर करना है। यहाँ पे यस नो पे हमको यस पे ओके करना है, एंटर कर देना है। तो यहाँ पे देखिए डाटा जो हमारा था इसमें इरेज हो रहा है।
बहुत ही आसानी से आप इसको क्लियर कर सकते हैं। और फिर यहाँ पे देखिए रिबूट सिस्टम now का ऑप्शन है, इसको हमको ओके दबा देना है, इंटर कर देना है। तो हमारा जो सेट है वो यहाँ पे रिबूट होके दोबारा से ऑन होगा। और हमारा जो सेट पहले लोगो पे हैंग था अभी लोगो से ऑन हो जाएगा। तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। सेट हमारा फिर से ऑन हुआ है। अगर डायरेक्ट ऑन नहीं होता है तो आप स्टैंड बाई की से ऑन कर सकते हैं इसको। तो ये सेट हमारा अभी ऑन हो रहा है। तो Gkc terminal से आप बहुत आसानी से ऐसे बोर्डों को रिकवर कर सकते हैं विदाउट सॉफ्टवेयर किए। ये एप्लीकेशन आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। पेड वर्जन आप इसका ले सकते हैं, पाँच सौ रुपये इसका चार्ज है। गुरुराज सर जो हैं, गुरुराज सर कर्नाटक से हैं, उनका एप्लीकेशन है ये, आप उनसे परचेज कर सकते हैं इसका की। तो यहाँ पे हमारा सेट जो है अभी स्मार्ट पे है, थोड़ा सा टाइम लेता है जब भी आप किसी भी सेट को रिकवर करेंगे तो। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं हमारा जो सेट है वो सक्सेसफुली यहाँ पे रिपेयर हो चुका है। रिकवरी सिस्टम में जाके हमने इसको reset किया है, Hard Reset, और इस एप्लीकेशन के द्वारा। और सेट हमारा जैसे पहले चल रहा था वैसे चलेगा। मैं बोर्ड फिर से आप लोगों को दिखा देता हूँ इसका। ये बोर्ड है दोस्तों एस के सात सौ आठ डी पी बी आठ सौ वन, और यहाँ पे ब्लूटूथ डिवाइस आपको यूज करना है इसके लिए। आर एक्स टी एक्स के कनेक्शन करने हैं। बहुत ईजिली आप इस एप्लीकेशन के द्वारा बहुत सारे बोर्डों को इस तरीके से Hard Reset कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा और अच्छी अच्छी वीडियो जान देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।